नमस्ते छात्रों, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा छात्रों, इस वीडियो में हम उत्तर वैदिक काल की राजनीतिक दशा के बारे में पढ़ेंगे। तो राजनीतिक स्थिति के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि हमने ऋग्वैदिक काल के बारे में, वैदिक काल के बारे में और आपका उत्तर वैदिक काल के बारे में सामान्य सी जानकारी प्राप्त कर ली है। और जो उत्तर वैदिक काल है इसका समय था 1000 से 600 ईसा पूर्व। और ऋग्वैदिक काल से उत्तर वैदिक काल में क्या महत्वपूर्ण परिवर्तन आया वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी कि जो उत्तर वैदिक काल है इसका प्रारंभ है 1000 ईसा पूर्व से, और भारत में जो लोहा धातु है उसका प्रारंभ भी 1000 ईसा पूर्व में हुआ था। और लोहे की खोज से क्या होता है कि काफ़ी परिवर्तन आते हैं, और वो आपका चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो, सामाजिक क्षेत्र हो या फिर धार्मिक क्षेत्र हो, इन सब में बहुत ही वृहद स्तर पर परिवर्तन हुए थे। इन्हीं सब के बारे में हम पढ़ेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम उत्तर वैदिक काल की राजनीतिक दशा के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, उत्तर वैदिक काल ये 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का समय था। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं उत्तर वैदिक कालीन जो आर्य थे उनका विस्तार कहाँ से कहाँ तक हुआ था। तो ये तो आप सबको पता है कि भाई जो वैदिक काल है उसके जन्मदाता कौन थे? आर्य थे। और हम लोगों को भी ऐसा माना जाता है कि भाई हम भी आर्यों की ही संतान हैं। और आर्य हैं उनके बारे में ऐसा माना जाता है कि आर्य भारत के नहीं थे, वो बाहर से आए हुए लोग थे और भारत में उन्होंने आकर अपना विस्तार किया था। तो देखिएगा, ऋग्वैदिक काल में आर्यों का निवास स्थान सिंधु तथा सरस्वती नदियों के बीच में था। बाद में वे संपूर्ण उत्तर भारत में फैल चुके थे, ठीक है ना। तो ऋग्वैदिक काल में आर्यों का निवास स्थान वह सिंधु तथा सरस्वती नदियों के बीच में था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो आर्य हैं वो संपूर्ण उत्तर भारत में फैल चुके थे। उत्तर वैदिक काल में पूर्वी उत्तर प्रदेश तथा बिहार तक आर्यों का विस्तार अर्थात सदानीरा नदी से गंडक नदी तक था तथा दक्षिण में विदर्भ अर्थात महाराष्ट्र तक आर्यों का विस्तार था। उत्तर वैदिक काल तक आर्यों के निवास वाला संपूर्ण क्षेत्र आर्यावर्त ही था। और आर्यावर्त कौन सा क्षेत्र था? उत्तरी भारत। अब देखिएगा, उत्तर वैदिक काल में ऐसा क्या हुआ कि आर्यों का विस्तार हुआ, वो था लोहा।
अब देखिएगा, राजनीतिक विस्तार में जितना योगदान उत्साही राजाओं का। अब राजाओं में उत्साह कैसे आया? जब लोहा धातु का प्रारंभ भारत में हुआ तो नए नए औजार बने और राजाओं को युद्ध करने में भी आसानी हुई। इससे क्या हुआ, राजाओं का उत्साह हुआ और साम्राज्य विस्तार भी हुआ। अब देखिएगा, जितना योगदान उत्साही राजाओं का था उतना ही योगदान ब्राह्मणों का भी था। ब्राह्मणों ने क्या करवाया, अग्नि के द्वारा जंगलों को साफ किया और साम्राज्य विस्तार में उन्होंने अपना योगदान बखूबी निभाया। इस काल में जन है वो जनपद बन गए, अर्थात क्षेत्रीय राज्य की स्थापना हुई। तो ऋग्वैदिक काल में क्या है, जो सबसे बड़ी इकाई थी वो जन थी। अब क्या है कि जन है वो कई जन मिलके अब जनपद बनाने लगे थे, क्षेत्रीय राज्यों की स्थापना अब होने लगी थी। तो भरत जन और पुरुजन दोनों ने मिलके कुरु जनपद बनाया और कुरु जनपद है यह गंगा यमुना के ऊपरी दोआब में स्थित था। इस काल में विश्व का विस्तार होता गया और कई जन विलुप्त हो गए। भरत, त्रित्सु और तुर्वस जैसे जन राजनीतिक हलकों से गायब हो गए, जबकि पुरु पहले से अधिक शक्तिशाली हो गए। पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में कुछ नए राज्यों का विकास हो गया था, जैसे कि काशी, कौशल, विदेह, मगध और अंग। आर्यों के अधीन क्षेत्र, तो कई जनपद ऐसे हैं जो आर्यों के अधीन थे। वो कौन कौन से हैं? कुरु जनपद, पांचाल जनपद, कैकेयी जनपद, कोसल जनपद, काशी जनपद, मत्स्य जनपद, विदेह जनपद, मद्र जनपद और गांधार जनपद। अब देखिएगा स्टूडेंट्स, इन जनपदों के बारे में हम आगे डिटेल से भी पढ़ेंगे। अब देखिएगा, हमने वैदिक जो उत्तर वैदिक कालीन जो आर्य हैं उनका साम्राज्य विस्तार पढ़ा। अब हम क्या करेंगे कि राजा के अधिकारों में जो वृद्धि हुई उसके बारे में पढ़ेंगे। तो ऋग्वैदिक काल में जो राजा के अधिकार थे वो सीमित थे। अब क्या है, उत्तर वैदिक काल में राजा के अधिकारों में वृद्धि हुई थी। तो देखिएगा, उत्तर वैदिक काल में राजा की शक्ति में वृद्धि हुई क्योंकि अब लोहे का उपयोग युद्ध के रूप में होने लगा था। राजा की शक्ति में वृद्धि का पता साहित्य से भी चलता है। इस काल में राजा के साथ अनेक धार्मिक अनुष्ठान जुड़ गए थे, जैसे कि राजाभिषेक संस्कार, अश्वमेघ यज्ञ, राजसूय यज्ञ।
उत्तर वैदिक काल में क्या है कि राजा वह अनेक उपाधियां लेने लगा था, जैसे सम्राट, स्वराट, प्रक्राट आदि। ऐतरेय ब्राह्मण में अलग अलग क्षेत्र के राजाओं द्वारा अलग अलग उपाधि लिए जाने का उल्लेख मिलता है। ऐतरेय ब्राह्मण में राजत्व सिद्धांत का उल्लेख भी मिलता है और प्रतिष्ठा में वृद्धि को स्पष्ट करता है। अब देखिएगा जो शतपथ ब्राह्मण है उसमें पूर्व का राजा सम्राट, पश्चिम का राजा स्वराट, उत्तर का राजा विराट और दक्षिण का राजा भोज कहलाता था। ठीक है। वैदिक काल में राजतंत्रात्मक प्रणाली प्रचलित थी। इसमें शासन का प्रमुख राजा होता था। राजा वंशानुगत तो होता था, परंतु जनता उसे हटा भी सकती थी। वह क्षेत्र विशेष का नहीं बल्कि जन विशेष का प्रधान होता था। राजा युद्ध का नेतृत्व करता था, उसे कर वसूलने का अधिकार नहीं था। जनता द्वारा स्वेच्छा से दिए गए भाग से उसका खर्च या उसका खर्चा चलता था। सभा, समिति तथा विदथ नामक प्रशासनिक संस्थाएं थी। अथर्ववेद में सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। समिति का महत्वपूर्ण कार्य राजा का चुनाव करना था। समिति का जो प्रधान था वह ईशान या पति कहलाता था। तो कई बार परीक्षा में पूछ भी लेते हैं कि उत्तर वैदिक काल में कौन कौन सी प्रशासनिक संस्थाएं थी? सभा, समिति और विदथ। और जो समिति है उसका प्रधान कौन था? ईशान या पति कहलाता था। विदथ में स्त्री एवं पुरुष दोनों सम्मिलित होते थे। नववधुओं का स्वागत, धार्मिक अनुष्ठान आदि सामाजिक कार्य विदथ में होते थे। सभा श्रेष्ठ लोगों की संस्था थी। समिति आम जनप्रतिनिधि सभा थी एवं विदथ सबसे प्राचीन संस्था थी। ऋग्वेद में सबसे ज्यादा बार उल्लेख विदथ का हुआ है। कितनी बार हुआ है? 122 बार। सैन्य संचालन वरात, गण व सर्द नामक कबीलाई संगठन करते थे। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार अभिषेक होने पर राजा महम बन जाता था। राजसूय यज्ञ करने वाले की उपाधि राजा और वाजपेयी यज्ञ करने वाले की उपाधि सम्राट थी। अब देखिएगा स्पर्श, तो जो गुप्तचर होते थे उनको स्पर्श कहा जाता था और पुरूप दुर्गपति को पुरूप कहा जाता था। राजा का प्रशासनिक सहयोग पुरोहित एवं सेनानी आदि अर्थात 12 रत्निन करते थे। चारागाह के प्रधान को वाज्रपति एवं लड़ाकू दलों के प्रधान को ग्रामीणी कहा जाता था। तो देखिएगा उत्तर वैदिक काल में क्या है कि राजा की सहायता के लिए 12 अधिकारी होते थे जो प्रशासन में राजा का सहयोग करते थे और इनको रत्निन भी कहा जाता था। रत्निन अर्थात वीर। उत्तर वैदिक काल में यज्ञ की प्रतिष्ठा बहुत उच्च स्थान तक पहुंच गई थी। और कौन कौन से यज्ञ थे? अश्वमेघ यज्ञ, राजसूय यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ। इन यज्ञों के बारे में भी हम अलग से आपको बताएंगे। अधिकारियों की संख्या में बढ़ोतरी 20 हो गई थी, है ना। और इनमें 20 जो अधिकारी थे इनमें 12 स्थायी अधिकारी थे। ये कौन कौन थे? स्थायी अधिकारी कितने थे? 12 थे। इन्हें रत्निन भी कहा जाता था। कौन कौन से थे? युवराज, महिषी जो पटरानी भी कहलाता था, ग्रामणी, सूत राजा का साथी, अक्षत्र या प्रतिहारी द्वारपालों का प्रमुख, संग्रहित्री राजकोष का प्रमुख, पालागल विदूषक अर्थात राजा का मित्र अर्थात संदेशवाहक होता था पालागल। अक्षवाय पास्य के खेल में राजा का सहयोगी होता था। गोनी कर्तन शिकार में राजा का सहयोगी, भाग युद्ध कर संग्रहकर्ता, सेनानी और पुरोहित। तो ये 12 ऐसे स्थायी अधिकारी थे जो राजा का सहयोग प्रशासनिक क्षेत्र में करते थे। इनको रत्निन भी कहा जाता था। अब देखिएगा कई और भी अधिकारी थे जो अस्थायी अधिकारी थे। उनमें देखिएगा कौन थे? कर्मकार, स्थपति और सतपति। कर्मकार कौन थे? उद्योगों का प्रमुख, स्थपति दूरस्थ क्षेत्रों का प्रमुख और सतपति 100 गांवों का प्रमुख। अन्य विशेषताएं तो देखिएगा उत्तर वैदिक कालीन जो समय था उनकी जो महत्वपूर्ण कई और विशेषताएं वो क्या क्या थी देखिएगा। सभा और समिति का पहले की तुलना में महत्व बढ़ा। ये राजा पर नियंत्रण का कार्य करती थी। अथर्ववेद में सभा का 7 बार तथा समिति का 13 बार प्रयोग किया गया है। इस काल में कर प्रणाली नियमित हुई, अर्थात स्थायी कर व्यवस्था उत्तर वैदिक काल में प्रारंभ हो चुकी थी। बलि नामक कर प्रणाली भी स्थायी हो गई थी। बलि नामक कर कौन सा कर था? दैनिक उपयोग की वस्तुएं। भाग, भोग, शुल्क नामक कर भी उत्पन्न हुए।
वह कौन सा कर था? भू राजस्व कर, भोग हमेशा सैनिक उपभोग की वस्तुएं, शुल्क, व्यापारिक कर अर्थात चुंगी, ये सभी कर क्या है अनिवार्य हो गए थे। राजकोष कुछ समृद्ध हुआ, फिर भी राजा की स्थायी सेना और रक्त संबंध से पृथक नौकरशाही का विकास इस काल में भी संभव नहीं हो पाया था। क्या कारण था? इस काल में भी अर्थव्यवस्था निर्वाह रूप में बनी हुई थी। अधिशेष उत्पादन तो हुआ लेकिन सीमित था, क्योंकि कृषि के प्रमुख पेशा बनने पर भी अब भी कृषि कर्म मुख्यतः कांस्य एवं तांबे के उपकरणों से ही होता था। लोहे के कृषि उपकरण बहुत ही कम मिले हैं, अतः कृषि उत्पादन में वृद्धि नहीं हो पाई थी। ठीक है ना। इन सबके साथ ही साथ इस काल में चारों वर्णों का प्रतिनिधित्व मिलता है। और चारों वर्ण कौन से थे? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इन सब वर्णों के बारे में भी हम आगे आपको डिटेल से बताएंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद और हमारे YouTube channel को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको इतिहास से संबंधित और भी नए नए वीडियोज़ प्राप्त हो सकें। धन्यवाद।